studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों केरला सरकार के द्वारा लगातार मांग की जा रही थी कि जो केंद्र सरकार है वो उनको मदद नहीं कर रही है, केरला के अंदर financial crisis चल रहा है, केरला की सरकार जो है वो सैलरीज तक पे नहीं कर पा रही है। इसको लेकर मामला सुप्रीम कोर्ट भी गया था। लेकिन मैं आपको बता दूं, फाइनली जो खबर आई है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने इक्कीस हजार करोड़ रुपए सैंक्शंस कर दिए हैं। ये आप खबर देख सकते हो, centre sanctions rupees twenty one thousand two fifty three crore to tackle Kerala's economic crisis. लेकिन ध्यान रखिएगा, इसमें क्या है ना, ये जो इक्कीस हजार करोड़ रुपए है वो ऐसा नहीं है कि केंद्र सरकार बस ऐसे ही दे रही है, यहां पर परमिशन दिया गया है केरला को कि वो बोरो कर सकता है। तो उसको थोड़ा डिटेल में समझेंगे और पहले भी थोड़ा देखेंगे कि एग्जैक्टली अभी तक केरला में हुआ क्या है, यहां पर केरला क्या आर्ग्यूमेंट कर रहा था, केंद्र सरकार क्या कह रही थी, सुप्रीम कोर्ट में मामला क्यों पहुंचा, बहुत सारी चीजें जो आपको जानने को मिलेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं दो हज़ार पच्चीस के लिए, तो यहां पर हमारा जो नया GS Foundation बैच है, इवनिंग बैच, हर रोज शाम छह बजे क्लास होगी। ये बैच थर्टी फर्स्ट ऑफ मे को स्टार्ट हो रहा है। इसके अंदर आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है। पर्सनल मेंटर आपको दिए जाते हैं। सो अट्ठारह जो UPSC के बुक्स हैं वो आपके घर तक डिलीवर किए जाते हैं। काफी कम रेट पर आप इसको अवेल कर सकते हो by using this code ANKITLIVE. इसका जो लिंक है वो कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है और वहां पर जाकर अगर आप ये कोड इस्तेमाल करेंगे तो आप एक्स्ट्रा जो डिस्काउंट है, मैक्सिमम जो डिस्काउंट होता है कोर्स पर, वो आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने केरला को असिस्ट करने के लिए, मदद करने के लिए यह कहा है कि चलो आप इक्कीस हजार दो सौ तिरपन करोड़ रुपए और बोरो कर सकते हो। क्या है ना कि हमारे देश के अंदर कोई भी राज्य सरकार ऐसा नहीं है कि अपने मनमाने तरीके से जितना चाहे बोरो कर ले। देखो अल्टीमेटली क्या है कि अगर कोई भी सरकार बोरो करती है, पैसा उधार लेती है, तो अल्टीमेटली उसको चुकाना भी है। तो केंद्र सरकार ने एक तरह से लगाम लगा रखी है, एक तरह से लिमिट लगा रखी है कि, कि आप पर्टिकुलर लेवल से ज़्यादा बोरो नहीं कर सकते। अगर आपको बोरो करना है तो पहले केंद्र सरकार से परमिशन लेनी होगी। तो लंबे समय से ये पूरा मामला चल रहा था, लेकिन फाइनली यहां पर केंद्र सरकार ने केरला को कहा है कि चलो इक्कीस हजार करोड़ रुपए आप और बोरो कर लो। और इसी को लेकर यहां पर जो राजीव चंद्रशेखर साहब हैं, minister of state for electronics and information, उन्होंने ट्विटर पर इसके बारे में बताया और आप देख सकते हो उन्होंने लिखा, PM Narendra Modi ji government step up to assist Kerala's economic crisis. और उन्होंने कहा है कि केरला जो है वो दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक इक्कीस हजार करोड़ रुपए और मार्केट से बोरो कर सकता है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि क्योंकि केरला के पास ये पैसा आएगा तो हम चाहेंगे कि केरला इसका सही इस्तेमाल करे, यहां पर जो लीकेजेस हैं, करप्शन है वो ना हो, साथ ही साथ जो एग्जीक्यूशन है अलग अलग प्रोजेक्ट्स का वो किया जाए, जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो रुके ना, डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स पूरे किए जाएं, ऐसा यहाँ पर केंद्र सरकार का कहना है। अब देखिए ये मायने क्यों रखता है, देखो मायने इसलिए रखता है क्योंकि पिछले काफी समय से इकोनॉमिक चैलेंजेस से जूझ रहा था केरला, क्योंकि आप समझिए जो बेसिक एक सैलरी वाली चीजें होती हैं, पेंशन वाली चीजें होती हैं, वो तक केरला की सरकार पूरी तरीके से नहीं दे पा रही थी, उसमें डिलेज हो रहे थे, तो इसकी वजह से इश्यूज काफी ज्यादा बढ़ रहे थे केरला के अंदर। तो कहीं ना कहीं यहां पर ये जो बोरोइंग की जाएगी इक्कीस हजार करोड़ की, ये कुछ हद तक केरला को मदद कर सकता है। अब क्वेश्चन ये है कि पहले हुआ क्या एग्जैक्टली, केंद्र सरकार ने क्यों मदद किया, आ, सुप्रीम कोर्ट में मामला क्यों पहुंचा? क्योंकि अभी मैंने वीडियो भी बनाया था, मुझे याद है कुछ महीने पहले सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अर्ज किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट को कि आप प्लीज एक स्पेशल पैकेज अगर केरला को दे सकते हैं financial crisis से निपटने के लिए तो वो आप दे दीजिए। एक्चुअली क्या है ना कि केरला की सरकार एक पिटीशन फाइल की थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और उस पिटीशन में यह बोला गया केरला सरकार के द्वारा कि देखिए हमारे पास कोई पैसा नहीं बचा है जिसकी वजह से salaries, pension, provident fund for state employees, ये सारी चीजें हम नहीं कर पा रहे हैं, जो वेलफेयर स्कीम्स हैं वो हम पूरा नहीं कर पा रहे हैं। और इसका कारण क्या बताया क्या, पहला कारण तो ये बोला केरला की सरकार ने, स्पेशली आप देख सकते हो जो पिनराई विजयन की सरकार है, उन्होंने ये कहा कि देखिए केंद्र सरकार हमें यहाँ पर कम पैसे दे रही है और साथ ही साथ अगर हम मार्केट से बोरो करना चाहते हैं, उधार लेना चाहते हैं, तो उसके ऊपर भी लिमिट लगाया गया है। केरला सरकार ने ये कहा कि 2018 में एक कानून सरकार अमेंडमेंट लेकर आई थी, fiscal responsibility and budget management act, आपको पता है ना एफ आर बी एम इसको कहा जाता है। तो इसके अंदर सरकार ने अमेंडमेंट किया था और इस अमेंडमेंट के तहत यहां पर एक लिमिट लगा दिया गया कि आप ओपन मार्केट बोरोइंग एक लिमिट से ज्यादा नहीं कर सकते। और इसी की वजह से केरला सरकार का कहना था कि देखिए ये तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, सेंट्रल गवर्नमेंट को तो जब मन चाहते हैं वो लोग बोरो कर लेते हैं और उसको यूटिलाइज कर लेते हैं, लेकिन जब स्टेट गवर्नमेंट की बात आती है तो हमारे ऊपर एक लिमिट लगा दिया जाता है, तो ये लिमिट लगाना सही नहीं है। ये केस फाइल किया गया केरला ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर केंद्र सरकार के खिलाफ। तो अब सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या कहना था इसको लेकर, देखो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से यहां पर जो वकील है उन्होंने ये कहा कि देखिए हमने ऑलरेडी जितना मदद कर सकते थे वो कर दिया है केरला को, यहां पर हमने ऑलरेडी 5000 करोड़ एक्स्ट्रा बोरोइंग के लिए केरला को बोल दिया है और साथ ही साथ देश के अंदर बहुत से ऐसे राज्य हैं जो हमसे लगातार गुहार करते रहते हैं कि हम और बोरो करना चाहते हैं, तो हम वो अलाउ नहीं करते। करीब 14 बार ऐसा ओकेशंस आया है जब अलग-अलग राज्य ने हमसे रिक्वेस्ट किया कि हम और एक्स्ट्रा बोरो करना चाहते हैं, लेकिन मैटर ऑफ प्रिंसिपल हम अगर एक स्टेट को भी अलाउ कर देंगे तो इस तरह से देखते हुए बाकी के जो राज्य हैं वो हमारे पास आएंगे कि देखिए आपने केरला को अलाउ कर दिया है तो आप यहां पर इनको भी, हमें भी अलाउ करने दीजिए, ठीक है। तो इसलिए केंद्र सरकार का कहना था कि देखिए हम सुप्रीम कोर्ट को दिखाएंगे पेपर्स के माध्यम से कि हमारे पास बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रखे हैं, तो इसी की वजह से हम किसी के लिए एक्सेप्शनल नहीं रखना चाहते। यहां पर जो राज्य सरकार है उनकी जिम्मेदारी बनती है कि उनके पास जो बजट है उसी हिसाब से करें। यहां पर जो वेलफेयर स्कीम्स वगैरह बहुत सारी चीजें लाती हैं सरकार, इसकी वजह से वो सारा उसमें खर्च हो जाता है और जो डेवलपमेंट में खर्च होना चाहिए पैसा वो शायद नहीं हो पाता। लेकिन खैर जो भी है, जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट गया था तो सुप्रीम कोर्ट ने देखिए यहां पर केंद्र सरकार से गुहार की। अब सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि देखिए हाँ, हम मानते हैं आपकी ये बात, हम मानते हैं कि हाँ यहाँ पर एक लिमिट से ज़्यादा बोरो नहीं होना चाहिए, लेकिन केरला का जो इस समय सिचुएशन है उसको देखते हुए हम आपको बस ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हम आपको ऑर्डर नहीं दे रहे हैं, लेकिन हम आपको रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अगर आप वन टाइम अगर कुछ अलाउ कर सको एक्स्ट्रा बोरोइंग के लिए तो आप प्लीज उसको अलाउ कर दीजिए। और इसीलिए फाइनली अब जाकर आप देख सकते हो यहाँ पर जो मैंने आपको बताया कि केंद्र सरकार ने केरला को 21,000 करोड़ की जो एक्स्ट्रा बोरोइंग है वो यहाँ पर अलाउ कर दी है। ठीक है, आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन ये है कि आखिरकार केरला में क्या financial crisis चल रहा है, इश्यूज क्या हैं। देखो, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कई सारे आर्ग्यूमेंट रखे हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि केरला के अंदर बहुत सारे क्रैक्स हैं, मतलब कि जो मिसमैनेजमेंट है फाइनेंस को लेकर वो काफी ज्यादा है। जैसे कि उन्होंने बताया कि जो आपका रेवेन्यू डेफिसिट है वो बहुत ज्यादा है बाकी के राज्यों के मुकाबले। अगर आप देखोगे जो रेवेन्यू डेफिसिट, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है। देखो सिंपल सी चीज है, जैसे कि मान लो केरला की सरकार जो है वो काफ़ी सारा रुपए खर्च भी करती है और कमाती भी है। खर्च कहाँ पर करती है, जैसे कि सैलरीज वगैरह देना है, पेंशन देना है, मतलब वहां पर खर्च करना जहां पर कोई ऐसा डेवलपमेंट नहीं हो रहा है। जैसे कि मान लो रोड वगैरह बन रहा है तो उससे तो टोल वगैरह के माध्यम से पैसा आता है, वो एक अलग चीज़ है, वो डेवलपमेंट में खर्चा होता है। लेकिन जब आप सैलरीज पेंशन दे रहे हो तो वो तो आपने दे दिया ना, उससे कुछ फ्यूचर में रिटर्न तो आना नहीं है, तो वो जो खर्चे होते हैं उसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहा जाता है। और साथ ही साथ रेवेन्यू रिसीट होता है, मतलब जैसे टैक्सेस वगैरह के माध्यम से आ, केंद्र सरकार से काफी सारा पैसा ट्रांसफर होता है, तो इस तरह से जो पैसा आता है वो बेसिकली आपका रेवेन्यू रिसीट के अंदर आता है। तो यहां पर क्या है कि ये जो पैसा सरकार के पास आ रहा है और जो सरकार खर्च कर रही है ये सैलरीज पेंशन वगैरह पे, उसमें जो डिफरेंस होता है ना उसको हम रेवेन्यू डेफिसिट कहते हैं। कि मान लो सरकार के पास आ रहा है आपका हजार रुपए, ठीक है, और सरकार यहां पर खर्चा करिए पंद्रह सौ रुपए, तो ये पांच सौ रुपए आपका रेवेन्यू डेफिसिट हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि बाकी के राज्यों का एवरेज अगर आप देखोगे तो it is zero point four six percent of gross state domestic product GSDP. लेकिन केरला का आप देखिए परसेंटेज कितना है, इट्स वेरी हाई, 3.17%, मतलब डेफिसिट बहुत ज्यादा है। और देखिए लेट मी टेल यू, कोशिश ये करनी चाहिए कि रेवेन्यू डेफिसिट तो हो ही ना, ये जीरो होना चाहिए, क्योंकि रेवेन्यू डेफिसिट में क्या है कि आप एक्स्ट्रा बोरो कर रहे हो सिर्फ सैलरीज और पेंशन पे करने के लिए। हाँ, अगर आप इस चीज के लिए बोरो करते पैसा जहां पर आप डेवलपमेंट कर रहे हो, रोड्स पर वगैरह बना रहे हो, आगे फ्यूचर में आपको रिटर्न आएगा, तो वो आपका ठीक होता है, उसके लिए आप बोरो करो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आप सैलरीज पेंशन के लिए भी अब आपको बोरो करना पड़ा है, मतलब स्थिति काफी ज्यादा खराब है। सेम यही सिचुएशन है fiscal deficit. Fiscal deficit total आपका रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर को दिखाता है, तो यहां पर भी ऑल स्टेट एवरेज है 2.8% और केरला का एवरेज है 4.9%, तो विच इज अगेन ह्यूज. और इसीलिए यहां पर केंद्र सरकार ने कहा है कि देखिए केरला का फाइनेंशियल स्ट्रेस उसके मिसमैनेजमेंट की वजह से है। खुद जो आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उन्होंने कहा है कि जो top 5 highly stressed states हैं उसमें केरला भी आता है। पंजाब, वेस्ट बंगाल के साथ साथ केरला भी वर्स्ट फिस्कल मैनेजमेंट के अंदर आता है देश के अंदर। और इसीलिए यहां पर अगर वो हम उसको अलाउ कर देंगे बहुत सारा बोरो करना पैसा, तो अगेन वो बोरो करेगा और सैलरीज और पेंशन में पैसा खर्च कर देगा और डेवलपमेंट में कुछ खर्च नहीं हो पाएगा। खैर जो भी है, इस सारी चीज़ों को देखते हुए केरला सरकार का क्या कहना है। देखिए केरला सरकार ने डायरेक्टली यूनियन गवर्नमेंट को, केंद्र सरकार को कहा है कि देखिए आप तो हमें पैसे ही नहीं पे कर रहे हो, जितना केरला का हक बनता है। जैसे आपने रिसेंटली देखा होगा कई, जैसे कर्नाटका के अंदर इश्यूज खड़ा हुआ था, उन्होंने कह, कहने लगे कि आ, सरकार जो कर्नाटका से पैसा कलेक्ट करती है उतना पैसा हमें मिलता नहीं है। तो केरला का भी लगभग यही कहना था कि देखिए लगभग जो यूनियन गवर्नमेंट पैसा कलेक्ट कर रही है वो पिछले कुछ वर्षों में 11 टाइम्स बढ़ा है, लेकिन हमें जो पैसा मिल रहा है वो सिर्फ 8.8 टाइम्स बढ़ा है। मतलब कि जितना हमें हक मिलना चाहिए, जो पैसा के हक मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा। और इसीलिए कई सारे राज्य, केरला, पंजाब, कर्नाटका, वेस्ट बंगाल, वो इस चीज को लेकर विरोध कर रहे हैं। साथ ही साथ यहां पर केरला फाइनेंस मिनिस्टर का यह भी कहना था कि देखिए हम सोशल स्कीम्स पर एक्सपेंडिचर नहीं कर पा रहे हैं, जो हमें यहां पर 62 लाख फैमिलीज को पेंशन देना है वो भी नहीं कर पा रहे हैं। तो यही सारे इश्यूज थे। अब देखना होगा कि ये जो 21,000 करोड़ रुपए अलाउ किया है सेंटर ने, क्या इससे कोई रिलीफ मिल पाता है। देखो मुझे लगता नहीं कि ये इतना मामला अच्छे से अभी इतने आसानी से सुलझ पाएगा। अभी इलेक्शंस वगैरह खत्म होने वाले हैं, आप देखते हैं आगे इसको लेकर क्या होगा। आपका क्या सोचना है इस पूरे मामले को लेकर, जो भी कुछ था मैंने आपको बता दिया, आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जन, जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि देश के अंदर, हमारे देश के अंदर जो प्रिंटिंग करेंसी है, मतलब करेंसी को प्रिंट करने का जो सिस्टम है वो हम कौन सा फॉलो करते हैं? ठीक है, ये आपको बताना है इन चार ऑप्शन में से। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount on any batches of UPSC और कोई भी स्टॉक मार्केट कुछ भी हो। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।